Hello everyone, welcome back to A A online solution. अगर आप class 10th में एग्जाम देने वाले हो इस बार, तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और ये क्वेश्चन class 10th social science का subjective question है और मैं इस क्वेश्चन को गेस किया हूँ। सारा का सारा एनसीईआरटी एंड social science का जो ये subjective question है ये है भूगोल का, ठीक है ना, ये है भूगोल का, Geography का, ठीक है ना, Geography का ये क्वेश्चन है, गेस क्वेश्चन है, इसको याद करना बहुत ही जरूरी है। तो मैं इस वीडियो में टोटल 10 क्वेश्चन लाया हूँ Geography का। आपको कितना याद है आज मुझे पता चल जाएगा आपके कमेंट से। तो भाई देखते हैं, अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक करना जरूर, एकदम ये आपका अधिकार है और आपका हक बनता है कि वीडियो को लाइक करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली बार तो आप लोग आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आईडी से मुझे फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह सारा कुछ दिया हुआ है। मैं इस सवाल को आपको अंडरस्टैंड कर दूंगा अच्छे तरीके से ताकि आपको और अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। ओके, दैट्स ऑल। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला सवाल यहाँ पे है, संसाधन निर्माण में तकनीक की क्या भूमिका है। ओके, संसाधन निर्माण में तकनीक की क्या भूमिका है, स्पष्ट कीजिए। ओके, तो आपको ये घबराइए मत, जो इंग्लिश वाले बच्चे हैं उसको इंग्लिश में भी सवाल मिलेगा। ये सवाल हिंदी में और इंग्लिश दोनों में कन्वर्ट कर दिया गया है, ठीक है ना। तो इंग्लिश वाले इंग्लिश में फायदा उठाएंगे, बाकी हिंदी वाले तो जान ही रहे आपको क्या करना है। ओके, देखिए संसाधन जो हम लोग यूज करते हैं ना, जो भी संसाधन है, जो हमारे काम के लायक जो चीज़ है, उस तकनीक में की क्या भूमिका है, संसाधन निर्माण में तकनीक की क्या भूमिका है, टेक्निकल जो होता है। आगे बढ़ते हैं, आज के वैज्ञानिक जमाने में तकनीक का महत्वपूर्ण स्थान है। तकनीक के बल पर ही जो है प्राकृतिक संसाधनों के रहित राष्ट्र भी विकसित राष्ट्रों की अगली पंक्ति में आ जाता है। मतलब तकनीक अगर है तो राष्ट्र विकसित होगा। तक अगर टेक, जिसको टेक्निक बोलते हैं ना वही होता है तकनीक, इंग्लिश हिंदी बोलते हैं तकनीक, इंग्लिश में बोलते हैं टेक्निक। तो तकनीक के बल पर जो प्राकृतिक संसाधन है, जो नेचुरल रिसोर्सेज है, वो रहित, उससे रहित और राष्ट्र भी विकसित राष्ट्रों के अगली पंक्ति में आ जाता है। जैसे हमको कोयला से खाद, खाद निकालना है, ठीक है ना, अगर कोयला हमको कोयला खदान से कोयला निकालना है, अगर टेक्निक ना रहे तो हम एक एक आदमी ढो करके निकालना कितना मुश्किल होगा। तो टेक्निक उस लगाता है ताकि कुछ रेल चलते हैं, चलती है उसमें, है ना, मशीनों के द्वारा निकाला जाता है, वो टेक्निक है। अगर उस तरह से टेक्निक इस्तेमाल करते हैं तो प्राकृतिक संसाधन में तो फायदा होता ही होता है, राष्ट्र में भी विकसित फायदा होता है, देश भी आगे जाता है। जैसे जापान, यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है। जापान ने क्या किया भाई, प्राकृतिक संसाधनों से संपूर्ण इस देश जापान जो है प्राकृतिक संसाधन से पूरा संपूर्ण हर तरीके से चीज जापान में जितना भी नेचुरल रिसोर्सेज है सारा चीज जापान में अवेलेबल है। कहा गया इस देश ने तकनीक का विकास और उसका विवेकपूर्ण उपयोग किया, एकदम अच्छे ढंग से उपयोग किया, स्वयं विकसित देशों की श्रेणी में खड़ा कर लिया और खुद अपने आप को एक डेवलप्ड कंट्री के रूप में खड़ा कर लिया, मतलब डेवलप्ड कंट्री के लिस्ट में आने लगा। इस प्रकार संसाधन निर्माण में तकनीक की भूमिका महत्वपूर्ण है। इसी को मैंने इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया, तो मैंने तो हिंदी में तो समझा दिया है, आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिए। ओके, चलिए सवाल सेकंड पढ़ते हैं, समुच्च कृषि से आप क्या समझते हैं? देखिए समुच्च, समुच्च कृषि से आप क्या समझते हैं, मैंने आप फिगर दे दिया था कि आपको समझ में आ जाए। आइए देखते हैं, जब पर्वतीय क्षेत्रों या ढलानों पर वृत्ताकार जोत कर, जो हल चलाता है ना, बैल हल जो चलाता है उसको बोलते हैं जोल, जोत कर कृषि कार्य किया जाता है, तो इसकी आकृति, अ, समुच्च रेखा की तरह होता है। ये देख रहे हैं ना, ये इस तरह से जो रेखा बना हुआ है इसको बोलते हैं समुच्च रेखा। तो जो, अ, ढलान पे जो खेती होती है पहाड़ी इलाके में, तो ऐसे जो खेती होती है लगता है कैसे देखने में लगता है समुच्च आकृति, समुच्च आकृति जैसा लगता है, लगता है कि समुच्च रेखा, जैसे कि, आ, क्या बोलते हैं, आ, जैसे, आ, मैप पे समुच्च लाइन होता है ना, है ना, कंटूर रेखाएं होती है, समुच्च लाइन होती है, उसके जैसा देखने को मिलता है अगर आप ऊपर से देखोगे व्यू तो। तो यह कृषि जो है पर्वतीय क्षेत्रों में मृदा अपरदन को रोकने के लिए किया जाता है ताकि मिट्टी ढले नहीं, यहाँ से मिट्टी गिरेगा तो यहाँ पे जाएगा, है ना, यहाँ इसको घेर दिया जाता है, यहाँ घेर दिया जाता है ताकि मिट्टी जो है ढले नहीं, पानी तो पड़ेगा तो मिट्टी तो बह जाएगा ना, इसलिए इस तरह से खेती की जाती है, पर जिसको झूम खेती बोलते हैं, है ना, सोपानी कृषि की खेती कहते हैं, उत्तराखंड वगैरह में होता है, है ना। इस प्रकार की कृषि में मिट्टी की उपजाऊ शक्ति बनी रहती है। अब अगर ऐसे कृषि करेगा तो मिट्टी में जो उपजाऊ है वो क्या रहेगा, बना रहेगा। इसलिए मैंने यहाँ पे फिगर लगाया था कि आपको समझ में आ जाए कि समुच्च कृषि होता है क्या है। अब आपके दिमाग में समझ समा गया होगा, समझ में भी आ गया समुच्च कृषि क्या होता है। देखिए हिंदी इंग्लिश वाले यहाँ पे देख लीजिए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल है जल संकट क्या है। देखिए जब किसी उद्देश्य के लिए जल उपलब्ध ना हो तो इसको हम जल संकट मानते हैं। जैसे हमें आ, पानी के लिए जरूरत है, जैसे हम सभी लोगों को पानी की जरूरत है, पानी नहीं मिल रहा तो क्या बोलेंगे, जल संकट हो गया। एक उदाहरण दिया है स्वीडन के एक विशेष फाल्कन मार्क, ये बहुत इंपॉर्टेंट, जब आप इसको लिखोगे ना तो आपको इसी में नंबर मिलेगा। फाल्कन मार्क जो है एक उदाहरण दिया है, एक डिफिनेशन दिया है, उसके अनुसार जो है प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिदिन एक हजार घन मीटर घन मीटर जल की आवश्यकता होती है, एक हजार घन मीटर जल की आवश्यकता होती है। कौन बोलता है? फाल्कन मार्क के अनुसार बोलता है कि प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिदिन में एक हजार घन मीटर जल की आवश्यकता होती है। अगर इससे जल कम है तो समझिए जल संकट है। ओके डियर, जैसे कि आपने पढ़ा बोलीविया में जल संकट के कारण एक जंग छिड़ गया था। यहाँ पे देखिए उसी का इंग्लिश मैंने यहाँ पे कर दिया, आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है। ओके, एक हजार घन मीटर। ओके, चिपको आंदोलन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए आप लोग में एक तो मैं हमेशा बोलता हूं कि आप subjective question पे अगर फोकस करते हो तो ऑब्जेक्टिव तो ऑटोमेटिक एकदम कंट हो जाएगा यार, इसलिए subjective question शुरू से फोकस करने कर, कर रहे होंगे आप लोग तो ऑब्जेक्टिव बहुत अच्छा होगा आपको। देखिए 1970-80 के दशक में उत्तर प्रदेश जो अब उत्तराखंड हो गया, आपको पता है पहले उत्तराखंड उत्तर प्रदेश में आता था, जब उत्तर प्रदेश 2012 में, 2002 में, है ना, 2002 में उत्तराखंड अलग हुआ, दो ही, सॉरी 2000 में उत्तराखंड, जैसे झारखंड, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़ 2000 में अलग हुआ था, ठीक है ना। तो 2000 में जब उत्तर प्रदेश उत्तराखंड अलग हुआ तो ये जो टेहरी गढ़वाल है ना उत्तराखंड में आ गया। तो वही हम, मैंने यहाँ पे साफ कर दिया। कोई बहुत से बच्चा कर, ए, बहस करते हैं कि नहीं यार कि चिपको आंदोलन उत्तर प्रदेश में हुआ, कोई बच्चा बोलेगा नहीं चिपको आंदोलन उत्तराखंड में हुआ। तो याद रखिए चिपको आंदोलन जिस टाइम जिस समय हुआ था तो उस समय उत्तर प्रदेश में था, लेकिन अब जो है वो जो जगह है ना उत्तराखंड में आ गया। ओके, तो 1970-80 के दशक में उत्तर प्रदेश यानी कि उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल पर्वतीय जिले में सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में, उसका नेता कौन था? सुंदरलाल बहुगुणा। उसी के लीडरशिप में जो है जनजातियों द्वारा एक आंदोलन हुआ था। क्या हुआ? एक आंदोलन हुआ था, एक मूवमेंट हुआ था। यहाँ की स्थानीय जनजातियां जो है ठेकेदारों को हरे भरे पौधों को काटते देख उसे बचाने के लिए पेड़ से चिपक जाते थे या उसे घेर लेते थे। आपको पता है तो वहाँ के जो ठेकेदार लोग था पेड़ को काट रहे थे, उसको बचाने के लिए वहाँ के जो लोग थे, जो स्थानीय जो लोग थे, जनजाति थे, वो पेड़ को बचाने के लिए पेड़ में चिपक जाते थे और या पेड़ से या तो कुछ महिलाएं मिलकर, खास करके वहाँ के महिलाएं, अगर महिलाएं जुड़े तो और बेहतर होगा, खास करके वहाँ वहाँ के महिलाएं जो पेड़ को चिपक जाते थे और हाथ बांध के जोड़ लेते थे कि पेड़ काटने नहीं देंगे। इसी को चिपको आंदोलन का नाम दे दिया गया है। यह आंदोलन काफ़ी चर्चित रहा है और बाद में कई देशों को इसको स्वीकार भी करना पड़ा है। सराहनीय आंदोलन रहा है, कई देशों ने इसको सराहा है कि यार बहुत अच्छा रहा, पेड़ को बचाने का बहुत अच्छा नियम। और जो पेड़ काट रहे थे तो पंद्रह पंद्रह साल के लिए मतलब छोड़ दिया गया था कि पंद्रह साल तक पेड़ को नहीं काटा जाएगा। ओके, तो ये बहुत अच्छा था चिपको आंदोलन। अब इसी को पढ़ते हैं इंग्लिश में, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके, तो यहाँ से आपको ऑब्जेक्टिव क्लियर होता है कि चिपको आंदोलन कहाँ हुआ। तो ऑप्शन अगर उत्तराखंड देगा ना तो उत्तर प्रदेश नहीं देगा ऑप्शन में, मेरी बात समझ रहे हैं ना? अगर ऑप्शन में उत्तराखंड देगा तो उत्तर प्रदेश नहीं देगा, अगर उत्तर प्रदेश देगा तो उत्तराखंड नहीं देगा। किसके लीडरशिप में हुआ उत्तराखंड चिपको आंदोलन? तो सुंदरलाल बहुगुणा। ओके, चलिए आगे देखिए, खनिजों के संरक्षण के उपाय बताइए। खनिज जो हम लोग यूज करते हैं, खनिज जो मिट्टी से निकल, जमीन के अंदर से निकलता है, उसका संरक्षण क्यों जरूरी है? देखिए, खनिज एक अनवीकरणीय संसाधन है, एक ऑब्जेक्टिव क्लियर हो गया, यानी कि खनिज समझ रहे हैं ना, कोयला, पेट्रोलियम, ये सब क्या है, अनवीक गैस हो गया, अनवीकरणीय संसाधन है। इसके भंडार सीमित है, मतलब एक लिमिट है, खत्म हो जाएगा। और पुनर्निर्माण भी असंभव है, पुनर्निर्माण हम, हम फिर से कोयला नहीं बना सकते, फिर से पेट्रोलियम नहीं बना सकते, क्योंकि इसका निर्माण एक जटिल एवं लंबी प्रक्रिया से होता है। आप, आपको इतिहास पता होगा कि कई वर्ष, हजारों वर्ष पहले जो है आ, मतलब पेड़ पौधे जंगल वगैरह धंस गए थे जमीन के अंदर में, वही सब बना, ऐसे कुछ है, हाँ, इतिहास में पढ़ने को मिलता है। तो क्योंकि इसका निर्माण एक जटिल और लंबी प्रक्रिया से होती है। खनिज आधुनिक औद्योगिक जगत के आधार है। अगर आधुनिक जो है औद्योगिक जो देख रहे हैं ना, उसका एक बहुत ही बड़ा आधार है। औद्योगिक विकास के क्रम में खनिज का अतिशय दोहन, मतलब अतिशय दोहन का मतलब फालतू का यूज करना है ना, जहां पे एक लीटर वहां पे दो लीटर यूज कर रहे हैं, एवं उपयोग उनके अस्तित्व को संकटग्रस्त कर दिया। मतलब अतिशय दोहन, दोहन का मतलब हुआ मतलब आ, गैर यूज बोलते हैं उसको, जहाँ पे यूज करने कम है तो ज़्यादा यूज कर रहे हैं और उसका उपयोग फालतू हो रहा, तो उससे क्या हो रहा, अस्तित्व में आने वाला अस्तित्व, उसके अस्तित्व में जो हमारे पीछे पीढ़ी आएंगे उसके संकटग्रस्त, मतलब संकटग्रस्त। आज सभी लोग सोच रहे हैं ना कि कोयला को बचाया जाए, पेट्रोलियम को बचाया जाए, पता नहीं आने वाला युग में क्या होगा, उसको कोयला मिलेगा नहीं मिलेगा। ओके, अतः खनिजों को संरक्षण करना या प्रबंधन करना बहुत ही जरूरी है, अनिवार्य है। समझ में आया क्या करना, समझ में आया ना? एकदम सिंपल सा है, रटना नहीं है भाई कि खनिज एक अनवीकरणीय संसाधन है, लिमिट है या संसाधन सीमित है, इसको हम पुनर्निर्माण भी नहीं कर सकते, या एक ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसका निर्माण एक जटिल एवं लंबी प्रक्रिया से होता है। उसके बाद आपको बताना खनिज आधुनिक औद्योगिक औद्योगिक जगत के आधार है और औद्योगिक विकास के क्रम में खनिज का तो अतिशय दोहन हो रहा, मतलब दुरुपयोग होना, ये जो है हमारे अस्तित्व को संकटग्रस्त कर दिया है। अतः खनिजों का संरक्षण बहुत ही जरूरी है। ओके, उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया मेरी बात। तो हाँ, इसको नोट कर लीजिए इंग्लिश वाले बच्चे। आगे है हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए भारत में अधिक अन्न, अन्न मतलब अनाज उत्पादन के लिए उन्नत बीज मतलब अच्छे किस्म के बीज हो, रसायन उर्वरक हो, कीटनाशकों, सिंचाई आदि के साधनों को अपनाने पर जोर दिया गया। यानी कि हरित क्रांति कैसे, किसको बोला गया? हरित क्रांति जब आया था तो बताया जा रहा है कि हरित क्रांति जो अधिक उत्पादन मतलब ज़्यादा अनाज हो, ज़्यादा गेहूं हो, ज़्यादा चावल, जो भी अनाज हो ना ज़्यादा हो, उसके लिए क्या करना, अच्छे किस्म के बीज रहे, उर्वरक अच्छा रहे, कीटनाशक हो आदि, तो इसके उपना अपनाने को जोर दिया कि सभी किसान लोग इसको यूज करेंगे ताकि ज़्यादा ज़्यादा खेती हो पाएगा। इस कारण जो है फसलों की उत्पादकता काफ़ी बढ़ी और रियल में आ, हरित क्रांति जब हुई थी तो काफ़ी उत्पादकता बढ़ी थी। गेहूं जैसे खाद्यान्न उत्पादन में तो गुणवत्त गुणात्मक रूप से वृद्धि हुई। मतलब हरित क्रांति जो आया था हमारे देश में तो उस समय जो गेहूं, हरित क्रांति में सब फसलों में गेहूं का उत्पादन बहुत ही ज़्यादा हुआ था, ठीक है ना। कृषि के क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र की यह क्रांति हरित क्रांति के नाम से जाना जाता है। तो ये किस क्रांति से है? हरित क्रांति। हाँ, हरित क्रांति जो है कृषि के क्षेत्र में जाना जाता, बहुत ही काफ़ी फेमस है। और अच्छा, इसको आप क्या बोलते हैं, आप प्राथमिक ऊर्जा भी बोल सकते हैं, प्राथमिक आ, क्या बोलते हो इसको, प्राथमिक हम लोग पढ़ते हैं ना आर्थिक, प्राथमिक अर्थव्यवस्था, द्वितीयक अर्थव्यवस्था, तृतीयक अर्थव्यवस्था, उसी तरह से तो प्राथमिक इसको बोला जा सकता है, प्राइमरी सेक्टर, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र। तो हरित क्रांति जो है प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत भी आ जाएगा। ओके, चलिए इसको नोट डाउन कर लीजिए डियर, इंग्लिश वाले यहाँ पे नोट कर लीजिएगा। ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये सवाल मैंने ग्रीन नहीं किया, लेकिन देख लीजिए। उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण से क्या समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, आपने पढ़ा होगा वैश्विक एनईपी, नई आर्थिक नीति, यही तीन अंग हुआ नई आर्थिक नीति में, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। इसका मतलब क्या होता है, मतलब इस तीनों का डिफिनेशन बताना है। चलिए देखते हैं। उदारीकरण उद्योगों को स्थापित करने के लिए, उदारीकरण क्या होता है समझिए ध्यान से, उद्योग कोई बिजनेस है, कोई व्यापार है, उसको स्थापित करना, स्टैब्लिश करना है, एवं व्यापार को सरल एवं व्यापक, सॉरी यहाँ पे व्यापक होगा, सरल एवं व्यापक बनाने के लिए नियमों एवं पाबंदियों को लचीला बनाना उदारीकरण कहलाता है। मतलब हमको एक नया उद्योग स्थापित करना है या व्यापार को सरल बनाना है, एकदम आसान बनाना है, तो उसके लिए जो नियम है, जो कानून बनाएंगे, उसको एकदम लचीला, एकदम आसान कर देंगे, उसे क्या बोलेंगे? उदारीकरण। समझ आ रहा ना? कोई चीज नया स्थापना करना है या कोई नया व्यापार करना है तो उसके लिए जो नियम कानून बनेगा उसमें लचीलापन लाना, मतलब हर हर कोई उसको यूज कर सके। इससे बाजार, इससे होगा क्या, बाजार में प्रतिस्पर्धा उत्पन्न होगी, मतलब एक, एक दूसरे कंपटीशन ज़्यादा होगा, है ना। हर लोग चाहेगा कि हम भी बिजनेस करें, जब हमारा हर हर कुछ जो है एकदम नॉर्मली कीमत में मिलेगा, पाबंदी नियम कानून आसान रहेगा, तो हर कोई उस बिजनेस को करना चाहेगा, तो मार्केटिंग बढ़ेगा, है ना, प्रतिस्पर्धा बढ़ेगा बढ़ेगा, जिससे उपभोक्ता को दस, सस्ता और गुणवत्ता सामग्री की प्राप्ति सरल रूप में होगी। अब जैसे बिजनेस ज़्यादा होगा, लोग ज़्यादा मार्केटिंग करेंगे, तो जाहिर सी बात है वो जो वो जो सामान की कीमत होगी कम जाएगी, क्योंकि यार बेचने वाला ज़्यादा आदमी है तो कीमत तो कम जाएगी, बेचने वाला कम आदमी रहेगा तो कीमत बढ़ जाती है ना, वही बोला जाता है। तो उपभोक्ता जो खरीद, जो कंज्यूमर है, है ना, जो खरीदने वाला है, वो जो है सस्ता सस्ता भी खरीदेगा और अच्छा खरीदेगा, उदारीकरण का मतलब हुआ। ओके, निजीकरण जानते हैं। निजीकरण मतलब प्राइवेटेशन जिसको बोलते हैं। जब किसी उद्योग का प्रबंधन, कोई उद्योग है, अब देखो मैंने उद्योग स्थापित कर दिया, उद्योग का स्थापित करना या नया बिजनेस शुरू करना उदारीकरण, उदारीकरण हो गया। अब उस उदारीकरण, वो जो बिजनेस मैंने किया है, वो जो उद्योग किया है, उसका प्रबंधन, उसका नियंत्रण कोई प्राइवेट व्यक्ति हो, कोई निजी व्यक्ति या सहकारी समिति या कोई समिति के हाथ में हो, तो इस व्यवस्था को निजीकरण कहते हैं। समझ में आया? यानी कि कोई मैंने उद्योग स्थापित कर दिया, उसका मालिक एक कोई निजी व्यक्ति है या कोई सहकारी समिति है, तो इस तरह के व्यवस्था को क्या बोलेंगे? निजीकरण व्यवस्था कहेंगे। इससे किसी प्रतिष्ठान पर सरकारी एकाधिकार कम या सीमित हो सकता है। इससे होगा क्या कि सरकारी आदमी इस पर कोई अधिकार नहीं कर पाएगा, सरकार इस पर हस्तक्षेप नहीं करेगा। ओके, अच्छा वैश्वीकरण देखते हैं। देखिए, देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ने की प्रक्रिया वैश्वीकरण कहते हैं। वैश्वीकरण का मतलब हुआ ग्लोबलाइजेशन, मतलब दूसरे देश, एक देश से दूसरे देश का जो अर्थव्यवस्था है उसको जोड़ देना, देश की अर्थव्यवस्था को दूसरे देश की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ने की प्रक्रिया को वैश्वीकरण कहते हैं। इससे क्या होगा? इससे प्रत्येक देश बिना किसी प्रतिबंध की पूंजी हो या तकनीक हो या व्यापारिक आदान प्रदान करने में सक्षम होगा। मतलब हम अगर एक दूसरे देश से अर्थव्यवस्था से जुड़ जाते हैं तो क्या होगा ना, हम कहीं भी देश जाके, कहीं भी जाकर अपना पूंजी, अपना व्यापार कर सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं, आदान प्रदान कर सकते हैं, लेन देन कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं। ओके, इस प्रक्रिया द्वारा भारत भी विश्व के विभिन्न देशों की अर्थव्यवस्था से जुड़ सकेगा, है ना। चलिए अब इसका इंग्लिश देख लीजिए, इसका इंग्लिश देख लीजिए, लिबरलाइजेशन। बंदे आप जो इंग्लिश वाले प्यारे देख लीजिएगा। ओके, मैंने तो अंडरस्टैंड कर दिया। प्राइवेटेशन देखिए, प्राइवेटेशन, प्राइवेट, हाँ, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। ओके, चलिए आगे, नदी घाटी परियोजना के मुख्य उद्देश्य लिखिए, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल। नदी घाटी परियोजना के मुख्य उद्देश्य, देखिए ये जितना मैंने सवाल बता रहा हूँ ना सब आपके एनसीईआरटी किताब का है, मैं इधर उधर से नहीं बता रहा हूँ, एनसीईआरटी किताब से बता रहा हूँ, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, इसको याद कर लीजिएगा, बेहतर होगा। देखिए नदी घाटी परियोजना क्यों बनाते हैं हम लोग, प्रोजेक्ट जो होता है ना, रिवर प्रोजेक्ट क्यों बनाते हैं? देखिए बाढ़ पर कंट्रोल हो, पहला बात तो है। सिंचाई एवं जल विद्युत के लिए नहर का विकास होता है, सिंचाई करने के लिए भी हो जाता है, अच्छा काम होता है। जल विद्युत अगर उत्पन्न करना है तो उसके लिए भी। परिवहन के जलमार्ग का, अगर परिवहन के जलमार्ग का विकास, अगर नदी घाटी परियोजना का उद्देश्य अगर करते हैं तो जल मार्ग से परिवहन करने का विकास भी होगा, है ना। लोग कश्ती में जाएगा, नाव पे चढ़ेगा, है ना, उसका शेयर करेगा, तो उससे होगा क्या, थोड़ा से इनकम बढ़ेगा, सरकार को फायदा होगा। जल कृषि, मत्स्य पालन को बढ़ावा मिलेगा, मछली वगैरह पालेगा लोग, पर्यटन के अवसर को बढ़ेगा। लोग जब जल परिवहन करेगा, एक बड़ा सा बना दिया, मान लेते, मान ले कि बना दिया यहाँ पे क्या, नदी घाटी परियोजना बना दिया, ठीक है ना, बड़ा सा नदी घाटी पर, जैसे गंगा नदी घाटी परियोजना है या कोई भी सोन नदी घाटी परियोजना है। अब वहाँ पे लोग घूमने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे जब तक नाव रहेगा नहीं तो कैसे मजा आएगा, है ना। तो ये इसका बेनिफिट है। जल विद्युत विकसित करना, पेयजल उपलब्ध कराना, ये सब इसका फायदा है। नोट डाउन कर लीजिएगा इसको, ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है यार। चलिए आगे बढ़ते हैं। अस्तर रंजन क्या है, देखिए इससे तो बहुत बेनिफिट होगा आपको इसको पढ़ने के बाद। इससे होता क्या ना, आ, क्या बोलते हैं इसको, subjective के अकॉर्डिंग जो है आपका ऑब्जेक्टिव बहुत बेहतर हो जाता है। मैं बार बार बोलता रहा हूँ कि ऑब्जेक्टिव के अगर अच्छा करना है तो subjective से ही कर लीजिए। देखिए अस्तर रंजन द्वारा क्या होता है, उच्चावच प्रदर्शन के लिए, उच्चावच मतलब जो कोई भी चीज़ ऊंचाई दिखाने के लिए, जैसे कि हम मैप बना रहे हैं तो मैप में कौन चीज़ कहाँ पे दिखाने के लिए, मानचित्रों में रंगों के विभिन्न विभिन्न आभावों, मतलब अलग प्रकार के अभाव, मतलब अलग अलग, जिससे हमको अभाव हो, अरे ये ये वाला है, ये जल है, ये पहाड़ है, ये नदी, ऐसा अभावों का प्रयोग एक निश्चित मानक के रूप में किया जाता है। इस विधि का उपयोग एटलस, एटलस समझते हैं ना, जो मैप रहता है ना बड़ा सा दीवार में लगाते हैं बड़ा सा मैप, उसको बोलते हैं एटलस, या दीवार मानचित्र होता है, उसमें हमेशा देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है भाई, ऊंचाई की वृद्धि, ऊंचाई की वृद्धि के हिसाब से रंगों की आभाएं हल्की होती चली जाती है। अब देखते हैं रंगों का उपयोग भी निश्चित है कि किस चीज़ को दर्शाने के लिए कौन सा रंग है, वो भी जो है निश्चित है। जैसे देखिए जल के लिए नीला कलर, अगर आप बड़ा सा मैप देख रहे हैं या तो फिर आप एटलस देख रहे हो तो उसमें अगर उसमें अगर ग्रीन ग्रीन कहीं पे दिखा रहा तो समझिए वो जल है, अगर हरा हरा दिखा रहा तो समझिए मैदान है, मैदान भाग है, अगर बादामी कलर दिखा रहा तो पर्वत है, या हल्का कत्थई दिखा तो पर्वत है, अगर सफ़ेद दिखा रहा तो समझो बर्फीले क्षेत्र है। तो इसके लिए जो है ये अस्तर रंजन का प्रयोग करते हैं। ओके, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा डियर, बहुत बेनिफिट करेगा आपको इंग्लिश वाले प्यारे।
चलिए लास्ट सवाल पढ़ते हैं। शुद्ध राष्ट्रीय शुद्ध राष्ट्रीय उत्पादन में कृषि का योगदान बताइए। जो मतलब राष्ट्रीय उत्पाद हो रहा उसमें कृषि का क्या योगदान है? शुद्ध राष्ट्रीय आय में भारतीय कृषि का मुख्य योगदान है। देश की 24 प्रतिशत आय कृषि से प्राप्त होती है। कितना प्रतिशत? 24 प्रतिशत। आंतरिक व अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी कृषि की महत्वपूर्ण भूमिका, यानी कि व्यापारिक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भी कृषि का बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। आंतरिक व्यापारिक व्यापार से रेल की आय और विदेशी व्यापार से तट, तट मतलब अरे समुद्र के किनारे जिसको बोलते हैं ना वो बोलते हैं तट कर मतलब टैक्स की आय बढ़ती है। इस प्रकार भारतीय कृषि यहाँ के यहाँ की जनसंख्या को भोजन प्रदान करती तो है, उसके साथ साथ उद्योग के लिए भी कच्चा माल उपलब्ध कराती है। साथ ही कृषि उपज के निर्यात के से विदेशी मुद्रा को भी प्राप्त होती है। इसको नोट डाउन कर लीजिएगा इंग्लिश वाले प्यारे। ओके, तो मैंने यहाँ पे टोटल 10 क्वेश्चन आपको अंडरस्टैंड करवा दिया। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। इन सभी क्वेश्चन को आप तो सबसे पहले नोट करो अपने कॉपी में। अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, याद नहीं है तो प्यारे इसको नोट डाउन कीजिए अपने कॉपी में, लिख करके याद कीजिएगा, बेहतर तरीके से याद होगा। लिख, ऐसा मत सोचिए कि टाइम बहुत कम है हम नहीं लिखेंगे, ऐसे याद कर, नहीं याद होगा आपको ऐसे। आप लिखिए पहले कॉपी में, लिखने से होगा कि आपकी राइटिंग सुधरेगी, थोड़ा सा जो भी कंट्रोल होगा, लिखने की स्पीड बढ़ेगी, है ना, तब आप थोड़ा और थोड़ा अच्छा भी लगेगा आपको, जल्दी माइंड में जल्दी घुसेगा भी। ओके, तो उम्मीद करूंगा कि आप इसे लिखिएगा। अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो इसको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। ओके, वीडियो क्लास करते हैं, कैसी लगी आपको मेरी वीडियो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा, अपने दोस्तों को शेयर तो जरूर कीजिएगा, एंड पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब एकदम मस्ट कीजिएगा। Okay, bye, best of luck.